साथियों, असम की खुशाली यहां की प्रगती का एक बहुत बड़ा केंद्रा असम के चाय बागान भी है सोनित्पूर की लाल चाय तो वैसे भी अपने अलग फ्लेवर के लिए जानी जाती है सोनित्पूर रसम की चाय का स्वाद कितना खास होता है यह मुझसे बहतर भला कौन जहनेगा इसलिए मैं हमेशां से चाय वरकर्स की प्रगती को पूरे आसाम की प्रगती से जोड़ करके ही देखता हूँ मुझे खुसी है कि इस दिशा में असम सरकार कई सकारात्मक प्रयास कर रही है अभी कल ही असम चाहा भगी चाहा धन पुरसकार मिला स्कीम के तहट असम के साड़े साथ लाक टी गार्डेन वरकर्स के बैंक खातों में करोडों उरुपिये सीधे ट्रांसपर किये गए हैं ती गार्डेन्स में काम करने वाली गर्बबती महलाओं को एक विशेश योजना के तहट सीधे मदद दी जा रही हैं ती वरकर्स और उनके परिवार के स्वास की देखवाल के लिए जांच और रिलाज के लिए टी गार्डन्स में ही मोबाइल मेडिकल यूनीट भी बेजी जाती है मुप्त दवाओं का भी इंतजाम किया जाता है असम सरकार के इनी प्रयासों से जुड़कर इस बार देश के बज़ेट में भी चाए बागान में काम करने वाले हमारे भाई और बहनों के लिए एक हजार करोड रुपिये की विशेश योजना की गोशना की गई टी वरकर के लिए एक हजार करोड रुपिये यह पैसा आपको मिलने वाली सुवध्याओं को बढ़ाएगा हमारे टी वरकर का जीवन और आसान बनाएगा